So our next topic is NET NET क्या होता है Network Address Translation जो Private IPs को Public में Convert कर देता है इससे Security भी मिलती है और IPs हमारे Waste नहीं होते Private IPs मतलब Free है Network में और Public हमें Pay करना पड़ता है अब अगर इन 3-4 Computers ने Internet पे जाना है तो उनको Public IP चीए तो First हम Static Net कर रहे हैं तो उसमें क्या होता है यह जातर मेंली वो यूज़ करते हैं जिनके यह Servers लगे हो हैं जिनके पास हम बलकि Computers की जगा साथ Servers भी लगा देते हैं क्योंकि Servers का Particular A की Address होता है तो सबसे पहले हम LAN है Interface F0.0 इधर Address दे रहे हैं Interface F0.0 IP Address 192.168.1.100 With Subnet Mask No Shutdown उसके पाद DACP Pool भी चला जेते हैं IP DACP Pool Cisco Default Router जो मेरे अभी मैंने Interface को दिया है और Network कौन सी रेंज में Address मिले हों से 1.0 255.255.0 तो हमारा यहाँ पे Configure होगे DACP चल रहा है देखते हैं अभी ग्रीन निवी लाइट तो अभी टाइम लेगा इतना हम यह वाला Configure कर देते हैं ISP हमारा Internet Service Provider तो F01 पे हम Address दे रहे हैं IP address 1.1.1.1 1.1 No shutdown Clock Rate की जुरूत निया है क्योंकि Serial Cable निढी है ऐसी F is 0-0 पर तो अभी हमने एड्रेस दे दिये DSCP से एड्रेस मिल रहे हैं देखे थे DSCP भी चल रहा है सर्वर पर भी एड्रेस दे देते है तो हमारे नैट तीन तरह क्यों होते है Static, Dynamic and Pat हम तीनों करने वाले है तो इसी डाइगरम को मैं बार बार कॉपी करूँगा इसलिए मैं इसी में पेस्ट कर लेता हूँ ये इस Pat हो गया तो हम लास्ट में पैट कर लेंगा तो सबसे उपर Static नैट कर रहे है यहाँ पे ISP या एड्रस दे रखा है तो Static नैट में क्या होगा एक ही कमांड है IP NAT Inside Source Static IP NAT कर रहो हूँ है इंसाइड जो इंसाइड में होते हैं नैट Private IPs मेरी इंसाइड में चल रहे हैं तो एक NAT करने कांफिगर इंसाइड सोर्स तरीका क्या है नैट करने का Static तो address क्या है किसको आप चेंज करना चाते हो इंसाइड एड्रस के है आपका 1.2 जैसे 1.2 को चेंज करना है 192.160.1.2 और आपने एक public IP address खरीद रखा है वो कौन सा address होगा 1.1.1.network का ही जो यहाँ पे network चल रहे हैं आपके यहाँ 1.1.1 था और यहाँ पे 1.1.2 तो इसी network का कोई भी IP address तो आपने ISP से purchase कर लिया और यह किसमें चेंज होगा 1.1.1.10 ले लिया जैसे मैंने ठीक है तो यह पूरा चेंज होगा अभी Static Net है तो interface F.0.0 है जो इसमें देनी एक command IP Net Inside और interface जो F.0.1 है यह IP Net Outside है जो public में convert करेगा IP Net Outside अब हर एक IP के लिए आपको public IP खरीदना पड़ रहा है 1.2 के लिए 1.10 अगर मैं एक और server का करता हूँ इधर DHCP 1.3 तो 1.3 के लिए भी IP address आएगा यही same command रहेगी 1.3 और उसके लिए भी एक public IP खरीदना पड़ेगा जैसे इसके लिए 20 खरीद लिए 12 खरीद लिए 11 तो जितने आपके PCs या computers होंगे तो उतने आपको public IP address खरीदने पड़ेगे तो mainly यह यहाँ वहाँ पी उता है like Google के servers है तो उनको तो हर एक server को public IP देना है ताकि एक server मेरा down होगे तो दूसरा access कर पाएं तो static net mainly इतना use नहीं होता होम users वगरा के लिए तो इसके बाद dynamic net करते हैं dynamic net में क्या है अब यह 5-6 IP देते देते हैं वो बस easy to configure है है वो भी static net वो भी एक IP को एक में ही convert करेगा बट main इसका क्या है यह पूल बना देता है मतलब अगर आपने तीन IPs खरीद ली यह 30 IPs खरीद ली तो 50 computers हैं तो जो भी पहले 30 PC जाएंगे उनको net access कर सकते हैं बाकी नहीं कर सकते तो एक access list बनानी है इस में इस dynamic net में access list 1 permit करा देना जो नीचे network चल रहे है लाएं पे उसका subnet mask wildcard mask अब IP net pool बनाने एक जो आपने pool मतलब जो IP address आप खरीद होगे जैसे मैंने 1.1.50 से लेगे 1.1.1.55 तक 54 तक IPs खरीद ली यानि 5 IPs खरीद ली और उनका mask क्या है कुछ एक सेकंड़ IP net pool कोई भी pool का नाम सौरी जिसे जेक्यार दे देते हैं कहां से कहां तक IP खरीद ली 50 से लेके 1.1.1.54 तक 5 IPs खरीद ली उसके बाद net mask क्या 255 क्लास हेगा अब इसको अपलाई करने के लिए IP net inside source पहले static करते थे अब static की जगह है list आएगा list कौन सी है जो access list बनाई है वो क्या number तो उसका 1 access list 1 है और pool का नाम क्या है jkr हो गया configure सबसे पहले क्या किया एक access list बनाई उसके बाद एक pool बनाया मतलब यह access list बनाई है कि यह पूरा network है और एक हमने pool के address ले लिए अब यह last command से उनको इक अठे करना है तो यह command आई पी net inside source जो access list है यह वाला पूरा network है इसको pool कौन सा sign हो जाए jkr वाला यह यह सारी IPs इसन में convert हो जेंगी तो इसको apply कैसे करना है आपने interface fa 00 पे ip net inside और interface fa 0 slash 1 पे ip net outside यह net होता है जैसे उपर भी हमने configure किया है यहाँ यह भी हमारा inside port है हमें लगाना पड़ता है दोनों ports पे कि कौन सा network inside है महला private IPs किदर है और public किदर है तो यह inside है net यह outside net है तो हमारा topic है PAT port address translation यह dynamic overload भी बोलते हैं से इसमें क्या करना है आपने configure terminal वही same access list बनाया permit कराया उसी network को 192.168.1.0 0.0.0.255 permit कराया IP net pool dynamic और static में कोई फरक नहीं है एक server को एक address मिल रहा है बट PAT में किया अगर आपकी 50,000 भी computers हैं around 60,000 IPs एक ही IP से convert हो जाती है तो एक IP अगर आपकी down वगरा हो जी है कुछ भी तो इसलिए आप दो IPs और अखलो backup के लिए तो IP net pool pool क्या दिया जैसे जे क्यारी starting address जैसे मैंने एक address लिया 50, ending address भी यही क्योंकि आपने एक ही address लिया है net mask इसमें starting और ending सेम हो जगा और IP net inside source static source static की जगा आपने source list दे दिया one और pool का नाम दे दिया jkr सेम वैसे है बस last में command लग जगी overload तो यह हमारा pat था तो अब मैं तीनों को ping करके देखते हैं first static net से start होते हैं हमने configure किया है पहला packet fail ही होता है कहीं बर क्यों fail हो रहा I think हमने pool पे भी लगाया convert नहीं हो रहा हमने I think apply किया था कहीं हो रहा है कुई गल क्या रहा है अगते हैं और किया रहा रहा है कुईनाओ नहीं है कुईनाओ प्लाव झाल झाल वन डोट वन से पेकिट आ रहे वन डोट वन हमने नेट के एंट्री करी है हमने वन डोट वन किया ही नहीं था वन डोट सर्वर्स को किया था स्टेटिक नेट में हमने नेट सिरफ वन डोट टू और वन डोट थ्री के लिए किया था इसलिए वो पिंग नहीं हो रहा था हमने सिरफ servers के लिए किया था अगर उनका करने तो उनकी भी entry देनी पड़ेगी वो first time होता है आरप जनरेट होता है इसलिए अब successful आ गया तो अगर आप इसकी show IP net translations देखते हो तो जो 1.2 है 1.2 है ये किसमें change हो रहे हैं 1.2 वाला 1.10 में हो रहा है इन में हमने static entry दी हमने पूल दे दिया 5 IP का कि कोई भी address है वो जा सकता है जैसे इसको हमने दिया नहीं था 1.1 हमने entry नहीं करी थी बटे pink कर पा रहा है देखते हैं ये देखो successful जो भी उसे नहीं पता नीचे किया है manually entry नहीं है बट जितने भी computer सा उनको अपने आप जो भी first in first out है जो भी पहले आएगा उसको आगे forward कर देगा बट dynamic net में जिसको भी आप traffic भेजोगे हमने नेट अपलाई नहीं किया आई थे इंक इंटरफेस इस पर नहीं वो interface f0.0 पर ip net inside और interface f0.1 पर ip net outside अब कोई भी package जाएगा तो ping हो जाएगा सर्वर से वापिस आया और यह successful अब वो अगर मैं और कोई pc करके देखता हूं पिंग में नेट बनाना उसको फिर apply भी करना यह भी successful आ रहा है अगर आप show ip net translation से command है वो देखते हैं गर तो सारे के सारे 1.1 1.2 सारे 1.50 में change हो रहे हैं यह pat है यह port numbers port numbers add हो जाते हैं इसमें 1.53 और यह